Hi friends, welcome to our YouTube channel. तो इस वीडियो में रशियन प्रीमियर लीग का मैच कवर करेंगे और ये मैच खेला जाएगा निजनी नोवगोरोड और अखमत ग्रोजनी के बीच में। तो दोनों टीम में से आज के मैच में कौन सी टीम एक स्ट्रॉन्ग टीम है और कौन सी टीम एक वीक टीम है, इस टॉपिक पर हम डिटेल्स में चर्चा करेंगे। और ये टॉपिक भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि कौन सी टीम इस मैच को विन करेगी और कितना गोल स्कोर करेगी और किन ग्यारह प्लेयर्स को टीम में लेकर चलना है और उन ग्यारह में से किस प्लेयर को कैप्टन और किस प्लेयर को वाइस कैप्टन देना है। ये सारी जानकारी आपको इसी वीडियो में दी जाएंगी, आप वीडियो को ध्यान से देखना। तो चलिए अब हम इन दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस पर नजर डालते हैं और वहां से ये पता करते हैं कि जब ये दोनों टीमें आपस में खेलती हैं तो किस टीम के पास विनिंग की पॉसिबिलिटी हाई रहती है। तो चलिए देखते हैं दोनों टीम के हेड टू हेड मैचेस को। उससे पहले मैं आपको ये भी बता दूं, Nizhny Novgorod Russian Premier League में फ़िलहाल के टाइम पर फोर्टीन पोजीशन पर है। वहीं पर बात करें तारेक ग्रोजनी फिलहाल के टाइम पर इस लीग में टेंथ पोजीशन पर है। तो दोनों टीम की जो पोजीशन है उसमें भी कुछ खास डिफरेंस है नहीं, आप मान सकते हो ये दोनों टीमें इस लीग की बॉटम टेबल टीम देखने को मिलती हैं। लेकिन आज के मैच में कौन सी टीम मजबूत है, मतलब एक स्ट्रॉन्ग टीम है। तो दोस्त इन दोनों टीम के बीच में हेड टू हेड मैचेस हुए हैं चार, और चार में से दो मैच नोवगोरोड ने इस टीम के सामने विन करे हैं और दो मैच लॉस भी किए हैं। अटैक वाइज 1.8 गोल पर मैच स्कोर किया, डिफेंस वाइज 1.8 गोल पर मैच स्कोर कंसीड किया। कहने का मतलब दोनों टीम की तरफ से अभी तक पिछले चार मैच में रिजल्ट 50-50 ही रहा है। दो मैच उस टीम ने विन किए हैं तो दो मैच इसने भी किए हैं और अटैक और डिफेंस दोनों का बराबर है। अब हम जो बात करें, जो पिछला मैच खेला गया था वो निजनी नोवगोरोड ने इस टीम के सामने थ्री टू से मैच को विन किया। तीन गोल स्कोर किए लेकिन डिफेंस से दो गोल कंसीड किए और एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिला। और उससे मुकाबला अगेन निजनी ने इस टीम के सामने थ्री वन से मैच को विन किया, तीन गोल स्कोर किए, फिर से एक गोल कंसीड किया। पिछले दो मैच निजनी नोवगोरोड ने इस टीम के सामने शानदार परफॉर्मेंस दिया है, अटैक वाइज डिफेंस को लेकर गोल कंसीड किए हैं। उससे पिछले भले ही दो मैच इस टीम ने हारे हों लेकिन उन दो मैच में इस टीम ने एक गोल स्कोर किया है। इस टीम ने डिफेंस से जरूर गोल ज़्यादा कंसीड किए हैं। तो कहने का मतलब यह है कि हेड टू हेड के अनुसार निजनी नोवगोरोड एक बेटर टीम देखने को मिलती है एज़ कंपेयर टू तारेक ग्रोजनी। तो इसलिए मैं आज के मैच में हल्की सी फेवरेट टीम नोवगोरोड को मान के चलता हूं। लेकिन हम बात करेंगे इन दोनों टीम के जो रिसेंट फॉर्म है उसका अनुसार दोनों टीम का अटैकिंग और डिफेंसिव परफॉर्मेंस कैसा है। तो चलिए नज़र डालते हैं सबसे पहले निजनी नोवगोरोड का रिसेंट फॉर्म। तो दोस्त इस टीम ने रिसेंट के छः मैच खेले हैं और छः मैच से इस टीम ने सिर्फ एक मैच में जीत हासिल की, बल्कि एक मैच ड्रॉ भी खेला और चार मैच में लॉस का सामना किया। अटैक वाइज 0.8 है, डिफेंस वाइज 1.7 है। तो ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस आपको निजनी नोवगोरोड का देखने को नहीं मिलेगा, ना ही अटैक से ना ही डिफेंस से। पिछला मैच ये टीम स्पार्टक मॉस्को के सामने ये टीम हार गई, भले ही इस टीम ने पाँच गोल कंसीड किए लेकिन चार गोल अटैक वाइज भी किए। तो एक हाई स्कोरिंग मतलब एक बम्पर हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिला। उससे भी मुकाबला क्रासनोडार के सामने टीम वन जीरो से हारी और एक मैच यूराल के सामने डिफेंसिव ड्रॉ खेली। फिर यहाँ से डायनेमो मॉस्को के सामने ये टीम अटैकिंग ड्रॉ खेली, बाद मैच पेनल्टी गया, पेनल्टी में ये टीम विन कर गई।
और उससे पिछले दोनों मैच इस टीम ने हारे हैं। दोनों मैच में इस टीम ने एक भी गोल स्कोर नहीं किया, बल्कि डिफेंस से दोनों मैच में इस टीम ने गोल कंसीड किए हैं। तो यहाँ से ये पता चलता है कि इस टीम का ना ही अटैक बेटर देखने को मिलता है, ना ही डिफेंस इतना मजबूत देखने को मिलता है। ओके, अब आप अटैक को नाप ही सकते हो, जैसे कि इस मैच में गोल नहीं किया, इसमें भी गोल नहीं किया, इसमें भी गोल नहीं किया, इसमें भी नहीं गोल किया, बल्कि एक मैच में चार गोल स्कोर किए इसने, बाकी हर मैच में इस टीम ने गोल कंसीड ही किए हैं। तो अटैक को लेकर डिफ ये टीम डम है, डिफेंस वाइज भी डम है। ओके, तो अब हम बात करते हैं तारेक ग्रोजनी, जिसका नाम है अखमत ग्रोजनी। तो इसका रिसेंट फॉर्म कैसा है, तो चलिए इस पर भी हम नज़र डालते हैं। देखो तारेक ग्रोजनी ने रिसेंट के छः मैच खेले हैं, छः मैच इस टीम ने भी एक मैच विन किया, एक ड्रॉ खेला, बल्कि चार इस मैच ने भी लॉस किए हैं। अटैक वाइज वन पॉइंट टू है, डिफेंस वाइज वन पॉइंट टू गोल पर मैच और कंसीड है। अटैक अच्छा है, डिफेंस ये टीम भी वीक है। पिछला मैच ये टीम टू जीरो से हार गई, उसे मुकाबला सोची के सामने टू वन से मैच को विन किए और एक मैच सी एस का मॉस्को के सामने हार गए, लेकिन दो गोल स्कोर किए। उससे पिछले तीन दो मैच खेले इस टीम ने लॉस किए हैं और एक मैच ये टीम अटैकिंग ड्रॉ खेले। तो आप ये अंदाज़ा लगा सकते हो तारेक ग्रोजनी का अटैकिंग परफॉर्मेंस अच्छा है, मतलब ये टीम गोल पर मैच में कर देती है, लेकिन डिफेंस वाइज ये थोड़ी सी वीक टीम देखने को मिलती है। तो फाइनली गाइज अब बात आती है कि अब इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए। तो फाइनली गाइज अब इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन क्या होनी चाहिए, मतलब कौन सी टीम विन करनी चाहिए, कितने गोल होने चाहिए। देखो दोस्त, हमने सबसे पहले इन दोनों टीम की पॉइंट टेबल को देखा, उसके बाद दोनों टीम के हेड टू हेड मैच देखा, उसके बाद हमने दोनों टीम के रीसेंट फॉर्म देखा। अगर हम तीनों फॉर्मेट को कंपेयर कर ले कि कौन सी टीम इन दोनों तीनों फॉर्मेट में एक मजबूत यानी एक बेटर टीम देखने को मिलती है। देखो पॉइंट टेबल के अनुसार तो दोनों टीम आप मान सकते हो बॉटम टेबल टीम है। हेड टू हेड में निजनी नोवगोरोड ने इस टीम के सामने रिसेंट के दो मैचेस में काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस किया है अटैक को लेकर, लेकिन डिफेंस डम रहा है। तारेक ग्रोजनी इस टीम के सामने जब भी मैच खेली हर मैच में गोल स्कोर किया है, चाहे मैच को हारा हो चाहे मैच को विन किया हो, ये चीज़ आपको याद रहे। ओके, दोनों टीम का हमने रिसेंट फॉर्म देखा तो निजनी नोवगोरोड अटैकिंग वाइज काफ़ी डाउन देखने को मिली है, डिफेंस भी काफ़ी डाउन है, लेकिन तारेक ग्रोजनी का जो डिफेंस है वो थोड़ा सा डाउन है, लेकिन अटैक वाइज ये टीम काफ़ी बेटर देखने को मिलती है। तो मुझे तो इन तीनों फॉर्मेट में अगर देखने को मिले ना तो तारेक ग्रोजनी एक बेटर टीम देखने को मिलती है, क्योंकि अटैक भी अच्छा है, डिफेंस वाइज भी जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती, वो भी बेटर टीम के जो बड़ी टीम होती है उनके सामने गोल कंसीड करती है। तो कहीं ना कहीं आपको तारेक ग्रोजनी इस मैच को विन करती हुई नजर आ सकती है या मैच को ड्रॉ भी खेल सकती है। तो मुझे लगता है कि इस मैच का स्कोर लाइन प्रेडिक्शन जो होनी चाहिए वो एक अटैकिंग ड्रॉ पर मैच खत्म होना चाहिए, क्योंकि एक गोल तारेक ग्रोजनी करेगी और एक गोल यहाँ से निजनी नोवगोरोड करती नजर आएगी। तो मेरा मानना तो ये है। अब इस मानने के अनुसार, मतलब जो स्कोर लाइन रखी है मैंने इस मैच की, उस स्कोर लाइन के अनुसार हमें किस तरह अपनी फैंटेसी को टीम क्रिएट करना है और उनमें से मतलब टीम क्रिएट करेंगे तो सीधी सी बात हमें ग्यारह प्लेयर्स चाहिए। अब वो ग्यारह में से किस किस प्लेयर को हमें टीम में लेकर चलना और उनमें से किसको कैप्टन देना, किसको वाइस कैप्टन देना। तो चलिए उसके लिए हमें दोनों टीम के प्लेयर्स का स्टेट्स पर नज़र डालनी है। तो सबसे पहले हम निजनी नोवगोरोड के प्लेयर्स पर स्टेट्स पर नज़र डालेंगे, फिर हम तारेक ग्रोजनी के प्लेयर्स पर। ओके, तो पहले निजनी की तरफ से तो गाइस निजनी की तरफ से पिछले सीजन में टॉप हाईएस्ट गोल टेकर था टिमूर, जिसने इस टीम के लिए 10 गोल किए थे और 3 गोल पेनल्टी में किए। तो टिमूर सुलेमानो इस टीम की तरफ से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर जिसका चांसेस ज़्यादा रहते हैं गोल आने के। फिर यहाँ से निकोले है, इसने इस टीम के लिए 4 गोल किए थे और 4 गोल इसने पेनल्टी में किए। तो आप इन्हें पेनल्टी में ज़रूर ट्राई करना अगर आपको लगता है कि ये मैच पेनल्टी में जाएगा, ओके, मतलब इस मैच में पेनल्टी मिलेगी। बाकी जितने भी प्लेयर्स हैं उन सभी ने दो दो गोल किए हैं। आप इन सब का स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और हम कैसे भरोसा कर रहे हैं कि एक प्लेयर्स पर कि एक ये मैच में आज गोल करेगा, क्योंकि टीम पूरे पूरे सीजन में 40 मैच खेलती है, 30-40 मैच खेलती है। अब 30-40 मैच में ये प्लेयर सिर्फ 2 ही गोल करते हैं, तो आप इससे ये अंदाज़ा लगा सकते हो ये टीम अटैकिंग वाइज थोड़ी सी डाउन है। ओके, तो अब हम बात करते हैं वो कौन से प्लेयर हैं इस टीम के लिए जिन्होंने असिस्ट प्रोवाइड किए, और आप जानते हो कि एक असिस्ट के 20 पॉइंट मिलते हैं फैंटेसी में, तो उनका भी रिकॉर्ड देखना जरूरी है। देखो असिस्ट में हम जरूर नज़र डालेंगे निकोले जिसने इस टीम के लिए गोल और असिस्ट दोनों में कंट्रीब्यूशन रखा है, तो इनको लेकर चलेंगे। फिर यहाँ से मिखा लो है, इस टीम के लिए 4 असिस्ट निकाल चुका। दिमित्री है जिसने इस टीम के लिए 2 असिस्ट निकाले। बाकी हर एक प्लेयर्स का एक एक दो दो असिस्ट है, आप इन सब का स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो सीधी सी बात है, वही प्लेयर्स आपको गोल में वही प्लेयर्स असिस्ट में देखने को मिलते हैं, तो आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ओके, तो अब हम बात करते हैं जो सेकंड टीम है उसके जो प्लेयर्स उनके बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए। तो चलिए नज़र डालते हैं तारेक ग्रोजनी के प्लेयर्स के बारे में। तो दोस्त हाईएस्ट गोल टेकर जो अहमद ग्रोजनी की तरफ से, यहाँ से मोहम्मद कोनाटे इस टीम के लिए पिछले सीजन में 11 गोल कर चुका है और इस सीजन में भी इसने स्टार्टिंग में ही 2-3 गोल स्कोर किए हैं। तो आप हल्के मत लेना, कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। ओके, सेकंड पे देखें तो आर्टम टिमोफीव है, इस टीम के लिए 8 गोल कर चुका है पिछले सीजन और इस सीजन में भी अच्छा कर सकता है। फिर यहाँ से खारीन है, टीम 5 गोल किए थे और यहाँ से बरीसा का भी इस टीम के लिए 5 गोल आए थे, लेकिन 2 गोल पेनल्टी में किए। तो बरीसा इस टीम की तरफ से पेनल्टी टेकर है, ये चीज़ आपको याद रहे। बाकी यहाँ से व्लादिमीर है और बाकी जितने भी प्लेयर्स हैं सभी के एक ही दो दो गोल हैं, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और आप अंदाज़ा ये ये लगा सकते हो कि यहाँ से कि ये टीम अटैक वाइज एक बेटर टीम है, क्योंकि अटैकिंग वाइज ये टीम हर मैच में गोल कर ही देती है और इस टीम के पास जो प्लेयर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस के साथ मैच को खेलते हैं। ओके, तो अब हम बात करते हैं इस टीम के लिए वो कौन से प्लेयर हैं जिन्होंने असिस्ट प्रोवाइड किए थे पिछले सीजन, तो देखते हैं। तो असिस्ट में अगर हम देखें तो इवान ओलिन को इस टीम के लिए पिछले सीजन 6 असिस्ट निकाल चुका है। डार्को का 4 असिस्ट आए थे, यहाँ तक कि बोगो सेवाक का भी 4 असिस्ट आए थे। बाकी सभी प्लेयर्स ने 2-2 3-3 असिस्ट निकाले हुए हैं, तो आप इनका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ओके, तो दोस्त अब हम बात करते हैं, हमें अपने टीम में 11 प्लेयर्स को चाहिए, मतलब 11 प्लेयर्स चाहिए दोनों टीम की तरफ से। अब वो कौन-कौन से 11 प्लेयर्स रहेंगे उनको हमें सेलेक्ट करना है अपनी फैंटेसी की टीम में, और उनमें से किसको कैप्टन देना है और किसको वाइस कैप्टन देना है। तो चलिए अब इस मैच की पहले फैंटेसी की टीम को ही क्रिएट कर लेते हैं। और हाँ दोस्त, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसी प्रकार की वीडियो इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। ओके, तो चलिए देखते हैं इस मैच की फैंटेसी की टीम। तो अभी के लिए मैंने ये अपनी फैंटेसी की टीम बनाई। अब कैप्टनसी की बात की जाए, देखो कैप्टनसी मैं अपनी टीम में मोहम्मद कोनाटे को रख के चला हूँ और वाइस कैप्टन की इसी बात की जाए तो यहाँ से टीमूर सुलेमानोव एक बेटर ऑप्शन है, या अपन टीम में आर्टम टीमी फ्यूज जिसने पिछले सीजन काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस किया था। देखो आपके पास ये तीन ऑप्शन है आज के मैच में, इन तीनों में से दो को बना सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन। ओके, तो जैसे ही कुछ चेंजेस होगा लाइनअप के अनुसार मैं अपने Telegram Channel पर आपको अपडेट कर दूंगा। Telegram Channel का लिंक आपको पता ही है, इस वीडियो के टॉप के कमेंट में है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप वहां से हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इतने के लिए खुद का ख्याल रखना। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना। ओके बाय। और हाँ फ्रेंड्स, एक बात और बता देना, कमेंट ज़रूर करना क्योंकि नेक्स्ट जो मैच है उसकी कौन से मैच की आपको वीडियो चाहिए, जिस भी मैच की वीडियो चाहिए तो मैं आपके लिए उस मैच की कोशिश करूँगा वीडियो प्रोवाइड करने की। Okay bye.